हेलो एवरीवन, GGU में एडमिशन के लिए डॉक्यूमेंट अपडेशन कैसे करना है उसकी जानकारी इस वीडियो में दी गई है। सभी कैंडिडेट को जिन्होंने डॉक्यूमेंट अपडेट नहीं किया है उनको 7 अक्टूबर से 10 अक्टूबर तक डॉक्यूमेंट अपडेट करना है। डॉक्यूमेंट अपडेट करना कंपलसरी है। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए आपको एप्लीकेंट लॉगिन में जाना होगा। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी, डायरेक्ट आप यहाँ से इस पेज पे आ सकते हो। इसकी लिंक है G G U you can apply dot com. यहाँ से आप एप्लीकेंट लॉगिन में लॉगिन करके अपना डॉक्यूमेंट अपडेट कर सकते हो। या तो इसकी जो सेकंड वेबसाइट है G G U online dot in, यहाँ से आप इस वेबसाइट में आके यहाँ पे लिंक पे क्लिक करोगे तो आपको लॉगिन का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से आप लॉगिन कर सकते हो। यहाँ पे आपको साइन इन करना है, ईमेल एड्रेस एंड पासवर्ड यहाँ पे डालना है। जब इस स्टेप से आप लॉगिन करोगे आपका यहाँ पे डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। फिर देख सकते हो application form, preview form and result करके ऑप्शन है। आपको माई एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। माई एप्लीकेशन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपकी एप्लीकेशन की डिटेल रहेगी, application ID, course name, application status, payment ID यहाँ पे शो हो जाएगी। यहाँ पे ऑप्शन है एडिट, एडिट एंड व्यू। आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए एडिट पे क्लिक करना है। इस पर जब क्लिक करोगे तो इस टाइप से पॉपअप ओपन होगा। यहाँ पे आपको ओके को क्लिक करना है। उसके बाद न्यू वेब पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हो डिस्क्रिप्शन पे डॉक्यूमेंट डिटेल है एंड सेकंड है प्रीव्यू एंड कंफर्म। आपको डॉक्यूमेंट डिटेल पे क्लिक करना है। जब डॉक्यूमेंट डिटेल पे क्लिक करोगे तो वहाँ पे कौन कौन सी डॉक्यूमेंट चाहिए उसकी डिटेल्स यहाँ पे रहेगी। यहाँ पे है name of document, uploaded link. यदि आपने पहले अपलोड किया है तो वहाँ पे अपलोडेड लिंक अवेलेबल रहेगा। जैसे मैंने जिस आईडी से लॉगिन किया यहाँ पे टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड है तो यहाँ पे शो हो रहा है click here to view the document. यदि अपलोड नहीं रहता तो उस केस में यहाँ पे अपलोड में चूज फाइल में सिलेक्ट करके फाइल को अपलोड करना पड़ता। ट्रांसफर सर्टिफिकेट, लिविंग सर्टिफिकेट ये ऑप्शनल है, यहाँ पे लिखा हुआ भी है, ऑप्शनल है, आपके पास है तो कर सकते हो, नहीं तो आप इसको छोड़ सकते हो। तो इस प्रकार से आपने जिस कोर्स के लिए अप्लाई किया है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे डॉक्यूमेंट की लिस्ट रहेगी और उस डॉक्यूमेंट को जो मैंडेटरी है उसको आपको अपलोड करना है और जो ऑप्शनल है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपके पास है तो कर सकते हो, नहीं तो उसको छोड़ सकते हो। यहाँ पे जब आप लोग अपलोड करोगे तो उसके बाद यहाँ पे सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करना है। ये आप लोग ध्यान रखना, सेव एंड प्रोसीड पे आपको क्लिक करना है। सेकंड नंबर पे है यहाँ पे प्रीव्यू एंड कंफर्म, यहाँ से आपको अपना एप्लीकेशन डिटेल प्रीव्यू करना है। उसके बाद उसमें ऑप्शन आ जाएगा सेव एंड कंफर्म, उस पर आपको क्लिक करना है। इस प्रकार आप डॉक्यूमेंट अपडेट कर सकते हो। या आप किसी भी प्रकार से करेक्शन करते हो तो सेव एंड कंफर्म को क्लिक करना ना भूलें। उसको क्लिक करोगे तभी आपका डॉक्यूमेंट अपलोड होगा। Thank you for watching this video, please subscribe and share.